Guys welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बताने क्या दिखाने वाला हूँ कि भाई हमारे बेला के बेबीज़ किस तरीके से हुए और क्या क्या मैंने स्टेप्स उसके साथ फॉलो किया, क्या क्या मैंने सावधानी रखी, तो सारी चीज़ें मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पे आप लोग मेरी बेलू देखो जो कि फिलहाल कोने में बैठी हुई है। रात के बज चुके हैं तकरीबन दस साढ़े दस और इसने आज का रात का खाना नहीं खाया। अब मेरे को अच्छे से बताया आज रात को इसके बेबीज़ हो जाएंगे और ये अपने पास किसी को नहीं आने दे रही है, मतलब हमको नहीं, मतलब अदर जो मेरे पास और भी डॉग्स हैं उनको अपने पास नहीं आने दे रही है। एंड इस वीडियो में आप लोगों को सारे पॉइंट्स बताऊंगा कि मैंने क्या क्या यूज़ किया, कैसे कैसे इसके बेबीज़ हुए। हालांकि मैं बेबीज़ की डिलीवरी होते हुए नहीं दिखाऊंगा, लेकिन आप लोगों को बाद में बताऊंगा कितने बेबीज़ हुए और सभी बेबीज़ को मैं आप लोग इस वीडियो में दिखाने भी वाला हूँ। तो स्टार्टिंग से शुरू करेंगे कि भाई किस टाइम इसकी बेबी हुई और कितना टाइम लगा, सारी चीज़ें मैं आप लोग को बताऊँगा। तो फिलहाल आप लोग देखो बेला बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पेन में है, थोड़ा थोड़ा ही थोड़ा इसकी आवाज़ें बाहर आ रही है, थोड़ा थोड़ा देखो किस तरीके से पेन को आप लोग देख सकते हो, इसका रिलीज़ करिए। अब बस कुछ तैयारियाँ हमको करनी है वो कर लेते हैं फटाफट से। पहले दोस्तों देखो मैंने और मामा ने सारे अखबार लिए और अखबारों को कुछ इस तरीके से फाड़ दिया, छोटे छोटे टुकड़ों में इसको कर लिया है, यानी जैसे आम की पेटी में अखबार वगैरह आते हैं कुछ इस तरीके से आप लोग इनको फाड़ लेना। देखो हमने कितने छोटे छोटे टुकड़ों में कर लिया है, अभी ये लंबे इनको छोटे छोटे कर लिया है। और यहाँ पे सारे देखो किस तरीके से देख रहे हैं भाई, रॉक्सी तो आराम से सो रही है, नीचे देखो इसको, नीचे बड़े ध्यान से देख रही है क्योंकि इनको पता नहीं है क्या हो रहा है, लेकिन हम ये सब इनकी बेला के लिए कर रहे हैं। एंड बाद में मैंने इन सबको पेटी में रख लिया कुछ इस तरीके से, देखो अच्छी तरीके से पेटी में इनको बना लिया, एक तरीके का बेड बना लिया है। ये क्या है, इनको गर्माहट देने में मदद करेगा सारे बेबीज़ को, जितने भी बेबीज़ होंगे। अब इसको मैं यहाँ पे लेके जाता हूँ अंदर, एंड अंदर आप लोग दिखा रहा हूँ और क्या क्या तैयारियाँ हो रही हैं। तो यहाँ से मैं इसको उठाता हूँ, देखो मैं अंदर लेके गया जहाँ पे बेला बैठी हुई है। अब देखो यहाँ पे जो हमारे पापा हैं भाई वो कर लगे हुए हैं लट्टू बल्ब, जो एक बल्ब होता है ना उसको फिट करने में। देखो यहाँ पे बल्ब लटकाया जा रहा है, हालांकि ये लटक तो गया लेकिन इसको लकड़ी से आगे करने के लिए पापा एक बोर्ड यहाँ पे लगा रहे हैं। बोर्ड खाली रहेगा, खाली ये लकड़ी से आगे रहेगा। देखो जैसे मैं इसे चला कर दिखाता हूँ, ये भी ज़रूरी है क्योंकि इससे क्या है वहाँ गर्माहट बनी रहेगी और आपकी जो फीमेल है वो सर्दियों में बेबीज़ दे रही है, तो ये करना भी ज़रूरी है। मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ रूटीन को। देखो यहाँ पे लट्टू जल गया, अब इस लट्टू को थोड़ा आगे करा जाएगा। बेला देखो नीचे लेटी हुई है, इसको थोड़ी ठंड लग रही है, थोड़ा पास से दिखाओ तो देखो ये हिल रही है, इसी के लिए लट्टू लगाया ताकि गर्माहट रहे। बाद में मैंने यहाँ पे एक हीटर भी चलाया था, हीटर थोड़ा दूर चलाया इससे ताकि इसको थोड़ी गर्माहट भी मिलती रहे। अब देखो ये थोड़ा काँप रही है। अब मैं आप लोगों को आगे आगे बताता हूँ मैंने और क्या क्या किया। फाइनली गाइस पूरी रात वेट करने के बाद पहला बेबी इसका तीन बजे हुआ रात को, जिसको आप लोग देख सकते हो। थोड़ा सा ही मैं इसका सीन दिखाऊंगा, बाकी मैं आप लोगों को बता दूं मैंने इसको निकालने के बाद जैसे ही आप लोग देखो बेला को नहीं पता था, उसका फर्स्ट टाइम था, तो ये ऐसे ही होते हैं। काफ़ी सारी जो बिच मतलब कि जो डॉग्स होती हैं फीमेल, वो खुद ही कर लेती हैं सब चीज़ें, लेकिन काफ़ी सारी होती हैं जिनको कुछ नहीं पता होता क्या करना होता है, तो उनके बेबीज़ कुछ इसी तरीके से थैली में आएंगे। आप लोग ये काम वही करना जो अच्छा खासा अपना दिल लिए बैठा है, मतलब कि भाई मैं साफ साफ बताना चाहूँगा, कमज़ोर दिल वाले इस काम को बिल्कुल ना करें, वरना आपको चक्कर आ जाएंगे ये सब देखकर। इसलिए मैं आप लोगों को सारी चीज़ें इस वीडियो में नहीं दिखाऊंगा, बस मैंने आप लोगों को बेबी होता हुआ दिखाया है इस वीडियो में कि बेबी किस तरीके से हो रहा था एक थैली सी में।
और देखो बेला बिल्कुल भी अपनी तरफ से बिल्कुल भी पुश नहीं कर रही थी। मैंने बहुत धीरे धीरे हल्का हल्का जैसे ही थोड़ा सा बाहर आया उसके बाद मैंने निकालना चालू किया। बेला इधर उधर भी भाग रही थी, उसको मैंने पहले एक जगह बांध लिया। उसके बाद धीरे धीरे करके, ताकि बच्चे को भी कोई नुकसान ना हो, मतलब उस बच्चे को कुछ लग ना जाए, उसके हेल्थ में कोई प्रॉब्लम ना आ जाए, उसके फिजिकली कोई प्रॉब्लम ना आए, तो इसलिए मैंने बड़े ध्यान से उसको निकाला।
दिक्कत है जाएगी।
उसको निकालने के बाद उसको थैली में से आराम से निकालने के बाद भाई उसकी नाभि वगैरह काटी और अच्छी तरीके से साफ़ किया। उसके बाद मैंने इसको उस पेटी में रख दिया। अब पेटी में देखो तीन बेबीज़ हो चुके थे अब तक, तकरीबन साढ़े पाँच छः बज गए थे और तीन बेबी हो गए। अब देखो ये बच्चा दूध नहीं पी रहा था बिल्कुल भी और रोए जा रहा था। मैंने इनको सबको पहले शहद भी चटाया। अब ये रो रहा था तो भाई हमने इसको खुद से दूध पिलाया थोड़ा सा, बेला को थोड़ा थोड़ा पिला के उनको हटा दिया। मतलब कि देखो नीचे बेला भी बैठी हुई है, वो रेस्ट कर रही है अभी हल्का सा, और उसको पेन है क्योंकि अभी भी और भी बेबीज़ होने थे। अब तक सिर्फ तीन बेबी हुए। इस बेबी को बड़े ध्यान से कि इसके नाक में दूध ना जाए, बड़े ही धीरे धीरे इसके मुंह में दूध दिया थोड़ा थोड़ा सा, और इसने थोड़ा थोड़ा पिया। उसके बाद हमने सभी को वापस उसी पेटी में रख दिया, मतलब जिस पेटी में मैंने इसको रख रखा था, ये इसीलिए ज़रूरी थी जो मैंने आप लोगों को बताया, इस पेटी में इन बेबी को रख रखा था। और इनको थोड़ा ठंडा लगता है तो ये भाई खुद अंदर चले जाएंगे, और इनको थोड़ा गर्म लगता है तो ये बाहर आ जाएंगे। तो याद रखना बस बेबी आप लोगों का हिलता रहना चाहिए, तो उसका टेम्परेचर भी बिल्कुल ठीक रहना चाहिए। एंड अब बेबी एक और आने वाला था पूरे डेढ़ घंटे बाद, बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो गया। काफ़ी सारी फीमेल्स आधे आधे घंटे बाद दे देती है, लेकिन इसका एक एक बेबी एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे बाद हुआ था। अब देखो ये थोड़ा पुश करने लगी थी और इसको पेन हो रहा था, तो पापा इसे आराम से सहला रहे थे ताकि ये थोड़ा रिलैक्स फील करे। हमने इसलिए इसको बांध रखा है क्योंकि भाई ये थोड़ा होपलेस हो रही थी, इधर उधर भाग रही थी, इसलिए इसको बांधना पड़ा। देखो सारे में ब्लीडिंग हो गई थी, इसको थोड़ा मैंने ब्लर कर दिया है नीचे वाले हिस्से को, कहीं थोड़ा प्रॉब्लम होती है यूट्यूब पर, इसकी कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ होता है, तो नीचे मैंने थोड़ा ब्लर कर रखा है। और यहाँ पे अभी ये थोड़ा सा प्रॉब्लम में थी, तो आप लोगों को अपनी फीमेल को भी थोड़ा सा रेस्ट दिलाना, उसको फील कराना है कंफर्टेबल, जैसे हम फील करा रहे हैं सेम इसी प्रोसेस को आप लोगों को ज़रूर अपनाना है ताकि आप लोगों की फीमेल ज़्यादा हाइपर टेंशन में ना आ जाए और उसके बेबीज़ पे ज़्यादा बुरा असर नहीं पड़े, ना ही उसकी हेल्थ से कोई असर पड़े। देखो उसको थोड़ा बहुत पेन तो है, लेकिन बाहर से हम उसे पूरा सपोर्ट कर रहे थे कि हम तेरे साथ हैं। सेम इसी प्रोसेस आप लोगों को अपनाना है, आप लोगों को अपनी फीमेल के साथ कोई भी लापरवाही नहीं अपनानी है। जैसा मैंने आप लोगों को बताया, बेबीज होने के बाद उनको अच्छी तरीके से पहुंच के अपने उसकी माँ के पास रखना है थोड़ा सा कि भाई वो दूध पी रहा है कि नहीं, ये आप लोगों को चेक करना है। उसको शहद जरूर चटाना है। देखो इसको अब थोड़ा रेस्ट है क्योंकि इसके तीन चार बेबीज हो चुके थे, इसके बाद इसने पूरे एक घंटे का गैप लिया। उसके बीच हमने सारे बेबीज को यहाँ पे दूध भी पिलाया, जैसा आप लोग दिखाई दे रहा होगा। पूरी रात निकल जाने के बाद सुबह दस बजे तक इसके पूरे आठ बेबीज हुए थे, जो कि आप लोग दिखाई दे रहे होंगे। अच्छी तरीके से इसकी सारी तैयारी करने के बाद, सारी सावधानियां बरतने के बाद सेफ सही सलामत इसके पूरे आठ बेबीज हुए, जो कि फिलहाल दूध पी रहे हैं और सभी के सभी एकदम ठीक हैं। बाकी मैं आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगा कितने फीमेल थे, कितने यहाँ पे मेल थी, सारी चीज़ें मैं आप लोग को बता दूंगा। जैसा आप लोगों को मैंने बताया, ये I hope कि आप लोगों की वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दी है, यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।
चलो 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 दूध पी लो।
यहाँ पे आप लोग अब देखो कि भाई किस तरीके से बेला अपने बेबीज को खिला रही है और रॉक्सी किस तरीके से उसको बाहर से देख रही है। भाई ये थोड़ा अब कंफ्यूज हो रही है बच्चों की आवाज़ सुनकर ही कि ये घर में आए क्या, लेकिन भाई मैं आप लोगों को बता दूं मेरी जर्मन शेफर्ड एकदम शरीफ है और जैसा आप लोगों को पता है जर्मन शेफर्ड बहुत ही ज़्यादा माइंडेड डॉग्स होते हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा माइंडेड एंड होशियार है। ये अपने बे-, इसके बेबीज़ को कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचाया, अब तक बिल्कुल बेबीज एकदम ठीक है और ये उसके पास भी नहीं जा रही है, यही सोचकर कि कहीं वो मेरे से लड़े नहीं, और बेला भी इसकी अच्छी खासी हिफाजत अपने बच्चों की कर रही है। तो I hope आप लोग ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वैसे मैं आप लोगों को एक और अपडेट दे देता हूँ, मेरी फीमेल जो यहाँ पे जर्मन शेफर्ड आप लोग दिखाई दे, ये भी शायद बेबीज दे सकती है टू मंथ के बाद, तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो चैनल को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तब तक के लिए गुड बाय।